सो दोस्तों Atlas OS का 22H2 वर्जन लॉन्च हो गया है और जो इंस्टॉल करने का तरीका है वो बिल्कुल भी अलग है और एकदम नया है। तो इस वीडियो का थोड़ा भी स्टेप आप लोग मिस मत करना। अब चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सो दोस्तों Atlas OS 22H2 install करने का जो नया तरीका है वो ये है कि हम लोग ओरिजिनल विंडोज़ को इंस्टॉल करेंगे और उसको ही एटलस में कन्वर्ट करेंगे अपने ही सिस्टम पे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट से Windows 10 22H2 version download कर लेना है। अगर आपके पास पहले से है तो उससे भी काम आपका हो जाएगा। उसके बाद से हम लोग Rufus डाउनलोड करेंगे, इसका यूज़ करके Bootable Pendrive बनाएंगे। तो मैंने विंडोज़ कैसे डाउनलोड करना है, Rufus का यूज़ करके कैसे Bootable Pendrive बनाना है, इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियोज़ बनाए हुए हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको नहीं आता है तो आप उन वीडियोज़ को देख सकते हो। उसके बाद आपको एटलस की वेबसाइट पर आना है, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करना है और यहाँ थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे हम लोग। अब यहाँ पे आप देख रहे हो डाउनलोड नाउ दे रहा है Windows ten twenty two H two और अभी सिर्फ बारह हज़ार तीन सौ पाँच लोग डाउनलोड किए हैं। तो यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे दो फाइल है, एक ए एम ई विजार्ड नाम से है, एक एटलस प्लेबुक नाम से है। इन दोनों फाइल्स को डाउनलोड करना है। ये उनतीस एम बी का है और ये तीन एम बी का है, तो बहुत छोटे छोटे फाइल्स हैं। लेकिन इसको डाउनलोड करने से पहले आपको अपना विंडोज़ सिक्योरिटी ऑफ करना होगा। तो यहाँ पे सर्च में हम लोग विंडोज़ सिक्योरिटी सर्च करेंगे। यहाँ पे आप सिक्योरिटी लिखोगे सिर्फ तो आ जाएगा। यहाँ नीचे विंडोज़ सिक्योरिटी आ रहा है, इस पर सर्च ओपन करेंगे हम लोग और यहाँ से वायरस एंड थ्रेट प्रोटेक्शन में जाएंगे, यहाँ से मैनेज सेटिंग में जाएंगे। अब यहाँ पे चार ऑप्शन होता है, चारों ऑफ होना चाहिए। ये, ये रियल टाइम प्रोटेक्शन ऑफ होना चाहिए, ऑलरेडी ऑफ है मेरा। क्लाउड डिलीवर प्रोटेक्शन ऑफ होना चाहिए, ऑटोमेटिक सैंपल सबमिशन ऑफ होना चाहिए, टेम्पर प्रोटेक्शन ऑफ होना चाहिए। ये चारों फीचर आपके में ऑफ होना चाहिए। और उसके बाद हम लोग इसको डाउनलोड करेंगे। अगर बिना ऑफ किए आप इन फाइल्स को डाउनलोड करोगे तो विंडोज़ सिक्योरिटी इसको डिलीट कर देगा। क्यों डिलीट कर रहा है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। जो हम लोग काम कर रहे हैं ओरिजिनल विंडोज़ को एटलस में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो बेसिकली एटलस क्या होता है कि हम लोग विंडोज़ के फीचर्स को डिसेबल करते हैं या रिमूव करते हैं। तो यही दो फाइल्स हैं जो ये काम कर रही हैं। तो विंडोज़ सिक्योरिटी को लग रहा है कि ये दोनों फाइल वायरस है और इसलिए ये विंडोज़ के फीचर्स को रिमूव कर रहा है या विंडोज़ के फीचर्स को डिसेबल कर रहा है, इसलिए ये इसको डिलीट कर दे रहा है। तो अगर ऑलरेडी आप पहले से ही एटलस यूज़ करते हो तो आपको डिसेबल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि उसमें विंडोज़ सिक्योरिटी ऑलरेडी डिसेबल होता है। ये सिर्फ आपको तब करना होगा जब आप Windows 10 पे या विंडोज़ 11 पे इसको डाउनलोड कर रहे हो। तो इस तरह से आपको इसको डाउनलोड कर लेना है विंडोज़ सिक्योरिटी डिसेबल करके। उसके बाद से एक और फाइल आपको डाउनलोड करना है, वो होगा आपके वाईफाई का ड्राइवर। तो गूगल में आपको ऐसे सर्च करना है, जैसे मेरा जो जिस लैपटॉप में इंस्टॉल करना है वो जेड पाँच सौ सत्तर है लेनोवो का, तो मैंने ऐसे लिखा है लेनोवो जेड पाँच सौ सत्तर ड्राइवर्स डाउनलोड। तो उस तरह से आपको भी अपने लैपटॉप के लिए जिस भी कंपनी का है वैसे लिखना होगा। और सबसे ऊपर ही वेबसाइट आएगा आपके कंपनी का भी, तो इस वेबसाइट को खोलना होगा। तो अब इस वेबसाइट का इंटरफेस अलग-अलग हो सकता है। तो यहाँ पे जैसे आप देख रहे हो बहुत सारा ड्राइवर दिया हुआ है, तो यहाँ पे वायरलेस ड्राइवर भी दिया हुआ है, तो इसको मैं ओपन करूँगा। और यहाँ पे आप जैसे देखो आपके में जो भी वायरलेस ड्राइवर होगा वो यहाँ पे लिस्टेड होगा, लेकिन यहाँ पे आप देख रहे हो मेरे वाले केस में बहुत सारा ड्राइवर दिया हुआ है। तो यहाँ इंटेल का भी दिखा रहा है और यहाँ ब्रॉडकॉम का भी दिखा रहा है। तो मुझे तो पता है मेरे में ब्रॉडकॉम का है, तो मैं सिर्फ ये डाउनलोड कर लूँगा। अगर आपको नहीं पता है कि आपके में इंटेल वाला है कि ब्रॉडकॉम का है या किस कंपनी का है, तो अगर सिंगल दे रहा है तब तो ठीक है, आपके में वही है। लेकिन अगर बहुत सारा दे रहा है तो आप इंटेल वाला भी कर लेना, ब्रॉडकॉम वाला भी कर लेना। और जिस समय इंस्टॉल करना होगा उस समय एक एक करके हम लोग इंस्टॉल करेंगे।
और जो भी आपके में होगा वो वाला काम कर जाएगा। तो मेरे में ब्रॉडकॉम का है, मुझे पता है, तो मैंने ये ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया है। अब इतना सब कुछ डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करना है कि Bootable Pendrive बना लेना है। Bootable Pendrive बनाने के बाद आपको क्या करना है कि जो फाइल्स हम लोग डाउनलोड किए हैं, ये वो, ये फाइल है सब, ये मेरा वाईफाई का ड्राइवर है और ये दोनों फाइल हम लोग एटलस से डाउनलोड किए हैं। इन फाइल्स को क्या करना है, सबसे पहले तो ये जिप फाइल है, एटलस वाला दोनों फाइल जिप फाइल है, तो इसको अनजिप करना है, यानी कि एक्सट्रैक्ट करना है। और एक दूसरा फोल्डर हम लोग बनाएंगे, जैसे मैंने ये एटलस फाइल्स नाम से एक दूसरा फोल्डर बना लिया है और इन सारे फाइल्स को एक्सट्रैक्ट वगैरह करके मैंने यहाँ पे रख लिया है। ये तीन फाइल्स एटलस की हैं एक्सट्रैक्ट करने के बाद, और ये मेरा वाईफाई ड्राइवर है। अब इस फोल्डर को हम लोग क्या करेंगे कि अपने Bootable Pendrive में पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ से मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ से Bootable Pendrive खोल करके अपना, और इस फोल्डर को मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। तो ये यहाँ पे हम लोग का फोल्डर कॉपी हो गया Bootable Pendrive में। अब आपको क्या करना है कि Windows 10 इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करते समय आपको एक चीज़ ध्यान देना है, इंस्टॉलेशन के दौरान आपको इंटरनेट नहीं कनेक्ट करना है। वहाँ पे जो ऑप्शन आता है I don't have internet, उसको सेलेक्ट करना है और कंटिन्यू विथ लिमिटेड सेटअप के साथ जाना है। सो दोस्तों, मैंने Windows 10 इंस्टॉल कर लिया है। अब क्या करेंगे हम लोग कि माई कंप्यूटर खोलेंगे और जो पेन ड्राइव में फोल्डर है उसको डेस्कटॉप पे कॉपी करेंगे। ये जो फोल्डर हम लोगों ने पेन ड्राइव में कॉपी किया था, अब आपको क्या करना है कि इस फोल्डर को खोलना है और ये जो फाइल है डिसेबल ड्राइवर इंस्टॉलेशन, इस पर डबल क्लिक करना है और रन करना है इसको। यहाँ पे यस करना है, यहाँ पे यस करना है, यहाँ पे ओके करना है। इसके बाद आपको सिस्टम को रीस्टार्ट करना है। सिस्टम रीस्टार्ट होने के बाद आपको अपने विंडोज़ को अपडेट करना है। तो एक बार जब अपडेट आपका पूरा डाउनलोड हो जाएगा और इंस्टॉल हो जाएगा तो आपको सिस्टम को रीस्टार्ट करना है और फिर से दोबारा आकर के यहाँ पे फिर से अपडेट के लिए चेक करना है, क्योंकि एक बार में सारे अपडेट्स डाउनलोड नहीं होते हैं और इंस्टॉल नहीं होते हैं। ये इंपॉर्टेंट है, आप लोग अपडेट जरूर कर लेना क्योंकि आगे आप फिर अपडेट नहीं कर पाओगे। और अब इसको हम लोग फोल्डर को खोलेंगे अपने, और यहाँ पे अब आप जो देख रहे हो A M E wizard beta Atlas वाली जो फाइल थी, इस पर राइट क्लिक करेंगे हम लोग और यहाँ से रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करना है। यहाँ से मोर इन्फो पे क्लिक करना है और रन एनी वे पे करना है। अगर ऐसा पूछता है तो, अगर रन हो जाता है तो कोई बात ही नहीं है। अब यहाँ पे क्या करना है कि यहाँ पे प्लेबुक सेलेक्ट करने के लिए बोल रहा है, तो यहाँ पे हम लोग क्लिक करेंगे और फिर से उसी फोल्डर में चलेंगे, डेस्कटॉप पे यहाँ से सेलेक्ट करेंगे और अपने फोल्डर को खोलेंगे और प्लेबुक जो हम लोगों ने डाउनलोड किया है एटलस की वेबसाइट से उसको यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पे आपको डिसेबल सिक्योरिटी जो विंडोज़ सिक्योरिटी है, विंडोज़ डिफेंडर है, उसको डिसेबल करने के लिए बोल रहा है। तो ये प्रोसेस करने से पहले आपको क्या करना है कि अपना विंडोज़ सिक्योरिटी खोलना है पहले। तो यहाँ से आप सिक्योरिटी सर्च करोगे तो विंडोज़ सिक्योरिटी यहाँ पे आ जाएगा, इसको खोलना है। तो यहाँ से वायरस एंड थ्रेट प्रोटेक्शन में चलेंगे हम लोग और यहाँ से मैनेज सेटिंग पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे रियल टाइम प्रोटेक्शन ऑन है, क्लाउड डिलीवरी प्रोटेक्शन ऑन है, ऑटोमेटिक सैंपल सबमिशन ऑन है और यहाँ पे देखिए टेम्पर प्रोटेक्शन ऑफ है, तो इसको आपको ऑन कर देना है। ये चारों ऑन होना एकदम ज़रूरी है और उसके बाद आपको कट कर देना है। अब यहाँ पे आप क्या करोगे कि रन सिक्योरिटी पे क्लिक करोगे, यहाँ से ओपन विंडोज सिक्योरिटी करोगे अब यहाँ पे आपको चारों को ऑफ कर देना है, यहाँ से एक एक करके चारों को ऑफ कर देना है। मैंने ऑन इसलिए करवाया था क्योंकि अगर चार के बदले हम लोग तीन अगर ऑफ करते तो उसको लगता, एटलस वाली जो फाइल है उसको लगता कि हम लोगों ने काम पूरा नहीं किया है, तो वो आगे प्रोसेस नहीं बढ़ता। अब यहाँ पे आप देख रहे हो ये दिखा रहा है कि विंडोज़ सिक्योरिटी इज डिसेबल्ड. अगर हम लोग ऐसा नहीं किए होते, अगर एक भी पहले से ऑफ रहता और सिर्फ तीन हम लोग ऑफ किए रहते तो ये चीज़ नहीं दिखाता, तो आप परेशान हो जाते इसके लिए। तो यहाँ पे कट कर देना है इसके बाद, और यहाँ से अब नेक्स्ट करना है। अब यहाँ पे दे रहा है requirement not met, prepare system, तो यहाँ पे रन एक्शन पे क्लिक करेंगे। अब ये सिस्टम प्रिपेयर कर रहा है, इसके बाद क्या होगा कि आपका सिस्टम रीस्टार्ट होगा। सिस्टम रीस्टार्ट होने के बाद जो ए एम ई विजार्ड है वो अपने से रन हो जाएगा, तो यहाँ से यस करना है और अब यहाँ पे आपको नेक्स्ट करना है। तो यहाँ पे अब आप देख रहे हो रिक्वायरमेंट्स मेट दिखा रहा है, तो अब यहाँ पे नेक्स्ट करना है आपको। और यहाँ से आपको जो भी इसके लाइसेंस और टर्म्स हैं इसको एक्सेप्ट करना है, तो इसको आप चाहो तो पढ़ सकते हो। यहाँ पे नेक्स्ट करना है और यहाँ से एग्री कर लेना है और यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है, यहाँ से नेक्स्ट कर देना है। तो ये जो प्रोसेस शुरू हुआ है ये आपके विंडोज़ टेन को पूरी तरह से एटलस में कन्वर्ट कर देगा। मैक्सिमम आधा घंटा लगेगा, लेकिन आधा घंटा से पहले ही ये हो जाएगा। इंटरनेट से आप लोग कनेक्ट रहना, क्योंकि इस समय इंटरनेट की ज़रूरत पड़ेगी, बहुत ज़्यादा नहीं पड़ेगी लेकिन थोड़ी बहुत पड़ेगी। सो गाइज फाइनली जो प्रोसेस था हमारा वो पूरा कंप्लीट हो गया है और सिस्टम रीस्टार्ट हो गया है। आपने देखा है एटलस का वॉलपेपर वगैरह भी दिख रहा था जो लॉगिन स्क्रीन था। और एक चीज़ मैं आपको बोल रहा हूँ कि एटलस में तो हम लोगों ने पूरा कन्वर्ट कर लिया है विंडोज़ टेन को, लेकिन आपका सिस्टम जब भी बार बार ओपन होगा, ऑन होगा, तो ये ए एम ई विजार्ड वाला जो फाइल है वो बार बार रन करेगा। तो इसको हटाने का जो तरीका है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो पहले तो आप यहाँ से कट कर दो इसको। इसको हटाने के लिए या तो जो फोल्डर हमने कॉपी किया था जिसका यूज़ करके हम लोग सारा काम कर रहे थे, ये वाला फोल्डर जो है ए एम ई विजार्ड वाला, तो इसको डिलीट करना होगा आपको। लेकिन डिलीट करने से पहले आपका ये भी फाइल है इसमें जो हमारा वाईफाई का ड्राइवर है, तो आपको वाईफाई का ड्राइवर इंस्टॉल करना होगा, क्योंकि अभी आप अगर देखोगे यहाँ पे तो वाईफाई का ड्राइवर नहीं है, तो यहाँ पे कोई भी इंटरनेट चलाने का कोई भी सुविधा नहीं है आपके पास। तो पहले हम लोग वाईफाई का ड्राइवर इंस्टॉल कर लेते हैं, उसके बाद इस फोल्डर को डिलीट कर देंगे। वाईफाई ड्राइवर हम लोग का इंस्टॉल हो गया है, यहाँ से फिनिश करेंगे और सिस्टम को रीस्टार्ट करेंगे। ये जो आप देख रहे हो बार बार ये अपने से आ जा रहा है, तो इसी को बंद करना है। तो इसके लिए जो फोल्डर है हमारा ये वाला जो हम हम लोगों ने कॉपी किया था, ये जो एटलस का फोल्डर है जो अपने से आता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग गलती से मत डिलीट कर देना। तो जो हम लोगों ने कॉपी किया था उसको डिलीट करना है, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ यहाँ से। तो अब क्या होगा कि जो ये बार बार ओपन हो जा रहा था वो अब नहीं आएगा। अब आप यहाँ पे देख रहे हो कि इंटरनेट कनेक्ट हो गया है, वाईफाई मेरा कनेक्टेड दिखा रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हो। अब एक चीज़ और मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ से हम लोग स्टार्ट बटन पे क्लिक करेंगे और सेटिंग में आएंगे।
और यहाँ से सिस्टम सेटिंग सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से अबाउट सेक्शन में आएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो Windows 10 Pro version 22H2 दिखा रहा है। और मैं जो दिखाना चाह रहा हूँ आपको, यहाँ से थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे हम लोग और चेंज प्रोडक्ट की और अपग्रेड योर एडिशन पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो activation, Windows is activated with a digital licence. तो ये मेरा Atlas OS जो है, जो हमने अभी इंस्टॉल किया है, ये एक्टिवेट हो गया है ऑटोमेटिकली। ये क्यों एक्टिवेट हो गया है वो मैं आपको बता रहा हूँ। मैंने एक वीडियो बनाया था कि अगर आपके लैपटॉप में या PC में ओरिजिनल विंडोज़ 7 या ओरिजिनल विंडोज़ 8.1 है, उस लैपटॉप में अगर आप Windows 10 इंस्टॉल करते हो तो ये ऑटोमेटिकली एक्टिवेट हो जाता है। ये माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से फ्री है। या अगर आपके में Windows 10 ही आया था और Windows 10 ही आप इंस्टॉल कर रहे हो, Atlas OS बेसिकली तो Windows 10 ही है, तो इसको तो इसको एक्टिवेट होना ही है। जैसे ही आप इंस्टॉल करने के बाद इंटरनेट से कनेक्ट करोगे ये एक्टिवेट हो जाता है। तो बहुत सारे लोग परेशान रहते हैं कि Atlas OS को कैसे एक्टिवेट करें, तो उन लोगों के लिए मैंने ये बता दिया कि अगर आपके लैपटॉप में ओरिजिनल विंडोज़ था तो आपका Atlas OS activate हो जाएगा। तो दोस्तों एटलस इंस्टॉल करने के बाद Post installation process में बहुत सारा कुछ करना होता है, जैसे कि हम लोग वाईफाई का ड्राइवर इंस्टॉल किए, उसी तरह से ग्राफिक ड्राइवर इंस्टॉल करना होता है, बहुत कुछ करना होता है। तो उसके लिए इसके बाद नेक्स्ट वीडियो आएगी, तो उस वीडियो को भी आप लोग जरूर देखना। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सेकंड वीडियो का लिंक मिल जाएगा आपको। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, कुछ पूछना चाहते हो आप तो नीचे कॉमेंट करना, मैं आपको जरूर रिप्लाई करूंगा। और दोस्तों अगर आपको कंप्यूटर साइंस और इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिएगा, ताकि जो मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। All friends, this is Anand signing out.